नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BEING AUTO SMART में हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है मकरंद। आज हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में कि maruti suzuki ने अपने one lakh thirty two thousand units of Baleno और WagonR को recall किया है इंस्पेक्शन के लिए। तो क्या है पूरा मामला, देखते हैं आज के इस वीडियो में। इस कैंपेन में maruti ने अपने Baleno के अठहत्तर हज़ार यूनिट्स और WagonR के छप्पन हज़ार यूनिट्स को recall किया है और इस recall में गाड़ियों का इंस्पेक्शन किया जाएगा और देखा जाएगा कि गाड़ियों में क्या प्रॉब्लम है। कंपनी को लगता है कि गाड़ियों के fuel pump में प्रॉब्लम हो सकता है, तो गाड़ी के गाड़ी का पूरा इंस्पेक्शन होगा और उसमें अगर कोई पार्ट फॉल्टी निकलता है तो कंपनी की तरफ से free of cost उस पार्ट को चेंज कर दिया जाएगा। इस कैंपेन में शामिल है WagonR, जो कि बनी है अक्टूबर दो हज़ार अठारह से लेकर नवंबर दो हज़ार उन्नीस के बीच में, और Baleno जो कि बनी है जनवरी दो हज़ार उन्नीस से लेकर नवंबर दो हज़ार उन्नीस के बीच में। तो अगर आपकी गाड़ी भी ये Baleno और WagonR में से एक है और बनी है इन महीनों के बीच में, तो आप जल्दी अपने डीलर से कांटेक्ट कीजिए, या फिर कंपनी ने इसके लिए एक वेब लिंक भी जारी किया है, वहाँ पे आप अपने गाड़ी का चासिस नंबर डाल के भी चेक कर सकते हो कि आपकी गाड़ी सस्पेक्टेड CARS में है या नहीं। कंपनी की तरफ से पर्सनली जो भी सस्पेक्टेड CARS के ओनर है उन सभी को कांटेक्ट किया जाएगा, लेकिन अगर किसी कारण से कंपनी ओनर से कांटेक्ट नहीं कर पाती है तो उसी लिए कंपनी ने वेब लिंक भी जारी किया। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए छोड़ दूंगा। इसके साथ ही टोयोटा कंपनी ने अपनी रीबैज Baleno यानी कि ग्लांजा के छह हज़ार पाँच सौ यूनिट्स को recall किया है टोयोटा के डीलरशिप के पास। तो अगर आप ग्लांजा के ओनर हो और आपकी ग्लांजा बनी है जनवरी दो हज़ार उन्नीस से लेकर नवंबर दो हज़ार उन्नीस के बीच में, तो जल्दी अपने नज़दीकी टोयोटा डीलर से कांटेक्ट कीजिए और इंस्पेक्ट करवा लीजिए अपनी गाड़ी, या फिर आप भी उसी लिंक पे जाके चेक कर सकते हो आपका गाड़ी का चासिस नंबर डाल के कि आपकी कार सस्पेक्टेड CARS में है या नहीं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक स्टे स्ट्रॉन्ग, स्टे फिट। जय हिंद।